Welcome to target with S. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC LEKHPAL के बारे में। लेखपाल की तरफ से कुछ अपडेट निकल के आया है जो कि ऑफिशियल है और ये कोर्ट केस जो है लेखपाल की भर्ती के ऊपर उसकी बारे में ये ऑफिशियल लेटर है और उसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा और किन प्रश्नों की वजह से ये कोर्ट केस हुआ है, किन प्रश्नों की वजह से ये भर्ती लटक गई है, तो उनकी जानकारी दूंगा यहाँ पे। साथ ही साथ UPSSSC LEKHPAL का रिजल्ट कब तक आएगा इसकी सही और सटीक जानकारी दूंगा। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है ये लेखपाल के छात्रों के लिए। तो लेखपाल के छात्र काफ़ी परेशान हैं और ट्विटर पे बार बार ट्रेंडिंग कराने की कोशिश कर रहे हैं और आए दिन ट्वीट करते रहते हैं, लेखपाल रिजल्ट की मांग करते रहते हैं। लेकिन आप लोगों को बता दें कि इस भर्ती पे कई सारे कोर्ट केस हो चुके हैं और अब ये भर्ती पूरी तरह से लटक गई है। जब तक कोर्ट केस एक भी बचा रहेगा आप लोगों का रिजल्ट नहीं आएगा। अभी कुछ दिन पहले न्यूज़पेपर में आया था लेखपाल का रिजल्ट जो है वो फरवरी में दे देंगे क्योंकि जनवरी तक सब कोर्ट केस निपट जाएंगे। लेकिन दोस्तों आपको बता दें अब सर्दियां भी जो हैं स्टार्ट होने वाली हैं और सर्दियों की छुट्टी हो जाती है कोर्ट में, तो कोर्ट केस इतनी जल्दी समाप्त होने वाले नहीं हैं। आप लोग जानते ही हैं कि किसी भी भर्ती का केस हो इतनी जल्दी नहीं समाप्त होता है और काफ़ी इसमें कई सारे रिट डाली गई हैं लेखपाल को लेके। तो यहाँ पे ये बहुत ही बड़ी तरह से ये भर्ती जो है वो उलझ गई है और अब ये इतनी आसानी से क्लियर हो जाए ये भर्ती तो ऐसा लगता नहीं है अभी तक की स्थिति को देख के। तो ये भर्ती आप लोगों की बहुत रिजल्ट इसका लेट होने वाला है। कब तक आ सकता है मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। पहले आप लोगों को दिखा देता हूँ ये लेटर क्या है, कौन से प्रश्न हैं। तो दोस्तों पहले तो आप लोगों को बता दूं ये टेलीग्राम चैनल है टारगेट विद SAH, यहाँ पे आप लोगों को हर न्यूज़ अपडेट पहले ही मिल जाती है। तो यहाँ पे मैंने लेखपाल भर्ती से संबंधित जो भी न्यूज़ अपडेट है वो यहाँ पे पहले ही डाल दी है, तो आप देख सकते हैं लेखपाल भर्ती परिणाम। तो यहाँ पे जो केस हुए हैं लेखपाल भर्ती पे उसके बारे में यहाँ पे जानकारी दी है। और उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती परीक्षा का परिणाम माननीय उच्च न्यायालय में आंसर की में गड़बड़ी के सापेक्ष कुछ रीट दाखिल हो जाने की वजह से जारी नहीं हो पा रहा है। पहला केस क्या है, पहले केस के बारे में बात करते हैं। तो ये है Rohit Verma versus UPSSSC, इसकी रीट संख्या इतनी है, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। दूसरा केस है विक्रम सिंह विक्रम विशाल Singh versus UPSSSC, writ संख्या ये दी गई है, ठीक है। और ये दोनों केस यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है इनके बारे में। उपर्युक्त दोनों केस उच्च न्यायालय की लखनऊ खंडपीठ में लंबित हैं और चूंकि दोनों केस में समान प्रश्नों समान प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज की गई थी, इसलिए इन दोनों केस की संयुक्त सुनवाई 9 जनवरी को होनी है।
और बात करें तीसरे केस की तो ये है Robin Agarwal versus UP triple S C. तो ये रीट संख्या है सोलह नौ सौ इक्यावन, ये इलाहाबाद हाई कोर्ट में। और चौथा केस जो है वो है Shridhar Yadav versus UP triple S C, ये रीट संख्या सोलह हज़ार पाँच सौ सड़सठ और ये भी इलाहाबाद कोर्ट में है, ठीक है। और इसके अलावा और भी यहाँ पे केस हैं और उसकी जानकारी मैं आप लोगों को बाद में दे दूँगा, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे जितने केस की जानकारी दे रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए ये मैंने लेटर डाला है नौ जनवरी को जिनकी सुनवाई होने वाली है। नौ जनवरी को इन सात प्रश्नों की सुनवाई होने वाली है। तो कौन से हैं ये सात प्रश्न, ये भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है that the petitioner has the following objection in the revised answer key dated seven seven date है और नाइन मंथ की 2022 की। The questions are arranged according to the question booklet series C C में सीरीज में जो अरेंज्ड हैं उस हिसाब से ये है। तो यहाँ पे ये सात क्वेश्चन हैं, कौन कौन से देखिए। पहला है ये क्वेश्चन नंबर दो है, यहाँ पे इसका आंसर रिवाइज्ड आंसर की जो निकली थी सात नौ दो हज़ार बाईस को, उसमें संप्रदान कारक दिया गया है, जबकि करेक्ट आंसर जो है वो कर्म कारक होने वाला है। और यहाँ पे इसका रेफरेंस दिया गया है कि रेफरेंस कहाँ से लिया है, ठीक है। ये देख सकते हैं नालंदा सामान्य हिंदी बाय डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे। दूसरा है सीरियल नंबर इस लिस्ट में दूसरा है जो कि क्वेश्चन नंबर है तीन, तो इसका जो है आंसर की में दिया गया है प्रातःकालीन ये सूर्य सिंदूर, और इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सूर्य गुलाबी एंड बी प्रातःकालीन सूर्य सिंदूर, तो इसका भी वही रेफरेंस है पृथ्वीनाथ पांडे, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है जो कि पचपन दिया गया है, पचपन नंबर क्वेश्चन पे, तो उसमें डी दिया गया है right answer none of these, जबकि जो यहाँ पे होगा राइट आंसर वो होगा N H two, right answer C होगा। ये official website of national highway इसका रेफरेंस है, तो वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा चौथा देख लेते हैं, ये क्वेश्चन नंबर सत्तावन है बुकलेट सी में, बुकलेट नंबर सत्तावन, बुकलेट में क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी दिया गया है आठ, जबकि राइट आंसर होगा सी नाइन। तो इसका रेफरेंस है official website test book dot com. Same question was asked in exam for आबकारी आबकारी सिपाही, जो कि उनतीस नौ दो हज़ार सोलह को हुआ था, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे सीरियल मतलब पाँचवा है, ये बुकलेट में है अस्सी नंबर पे, ये उज्ज्वला योजना होगा आपका, जो कि नन ऑफ these इसका आंसर ये सही है, मतलब सही होगा, ठीक है। और उसमें दिया गया है उज्ज्वला योजना, ये सही माना है। जबकि official website of ministry of women and child development, तो इसके हिसाब से नन ऑफ these हो जाएगा, ये रेफरेंस दिया गया है, ठीक है। नंबर छः पे आप देख सकते हैं, ये बुकलेट में चौरासी नंबर पे क्वेश्चन होगा, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, ये सही माना गया है। इनकरेक्ट क्वेश्चंस इनमें कोई नहीं, ये होगा। वेबसाइट है Ajeevika dot G O V dot in and N U L M dot G O V dot in. सातवें नंबर पे ये देखिए क्वेश्चन नंबर पचासी, तो इसमें राइट क्या माना गया है, सी पैंतालीस परसेंट, और इनकरेक्ट की ये सही नहीं है, ये करेक्ट की में ही गलत दिया गया है, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है Shasanadesh dot U P dot G O V dot in, और ये लेटर संख्या ये सब दी गई है, ठीक है। तो आपको अगर ये सब देखना है ना तो यहाँ पे आ जाइए, target with SAH Telegram पे सर्च करेंगे, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर मैं इसका लिंक जो है अपने वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, वहाँ पे भी आप लोग उसको क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो भी बोल रहा है कि लेखपाल का रिजल्ट अभी आने वाला है जल्दी ही, तो अभी जल्दी ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। लेखपाल का रिजल्ट आप लोग कितना भी ट्विटर कैंपेन कर लें, कोई भी असर नहीं पड़ने वाला, क्योंकि कोर्ट में अटकी हुई है भर्ती। जब तक माननीय कोर्ट अपना फैसला नहीं सुना देगा, इन प्रश्नों पे सुनवाई नहीं हो जाएगी पूरी तरह से, तब तक ये लेखपाल का रिजल्ट नहीं आएगा, ठीक है। तो अब कोर्ट कब तक अपना फैसला देगा और कब तक पूरी कार्रवाई हो पाएगी, कब तक सुनवाई हो पाएगी, और इस हिसाब से कोर्ट केस देखा जाए तो अभी इसमें काफ़ी टाइम लग जाएगा, क्योंकि इतनी जल्दी नहीं होता है ये सब। हालांकि जो लेखपाल का जो केस है वो फास्ट ट्रैक में बोला जाता है, तो उसकी सुनवाई जल्दी ही की जाएगी, क्योंकि छात्र काफ़ी परेशान हैं और इसका केस जो है वो अब इस रिजल्ट को अटकाए हुए है। तो आप ये जो भी इसकी आगे अपडेट होगी मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को बता दूंगा। फ़िलहाल अभी ये कहना बिल्कुल भी ए, सही नहीं होगा कि इसका रिजल्ट कब तक आ पाएगा। एक अनुमानित टाइम दें तो कम से कम दो तीन महीने तो कम से कम लग ही जाएगा, और इससे ज़्यादा जितना टाइम कोर्ट लेगा तो उतना ही ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। तो दो तीन महीने से पहले आपका लेखपाल का रिजल्ट आना पॉसिबल नहीं। तो यहाँ पे ये हो गई पूरी जानकारी। एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। ये जो ऑफिशियल अपडेट है ये मैंने आप आप लोगों के लिए टेलीग्राम पे डाल दी है, आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हैं। इसके अलावा जो प्रश्नों में लेखपाल भर्ती कोर्ट में अटकी हुई है वो प्रश्नों की ये लिस्ट डाल दी है ऑफिशियल, ठीक है। इसके अलावा UPSSSC LEKHPAL RESULT के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है कि दो तीन महीने से पहले तो आ ही नहीं सकता, बिल्कुल नहीं आ सकता, ठीक है। और मार्च से पहले किसी भी हालत में नहीं आ सकता, क्योंकि इतनी जल्दी कोई भी कोर्ट केस कोर्ट केस समाप्त नहीं होता है। तो आगे जितना लंबा कोर्ट केस चलेगा, जो भी अपडेट रहेगी, अब मैं अपनी तरफ से भी एक डेट नहीं डिसाइड करके बता सकता हूँ, क्योंकि ये सब माननीय कोर्ट के ऊपर डिपेंड करेगा, कितनी जल्दी सुनवाई होगी, कितनी जल्दी फैसला होगा, उतनी जल्दी आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और अब जो भी अपडेट होगी मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।